So hey learners, welcome back to stock dictionary. आज के वीडियो में हम flag pattern को देखने वाले हैं, उसका फॉर्मेशन समझेंगे और समझेंगे हमें कैसे flag pattern को इफेक्टिवली ट्रेड करना है। मुझे पूरा भरोसा है अगर आप इस वीडियो को एंड तक बिना स्किप किए देखते हो तो डेफिनेटली आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। flag pattern हमें चार्ट में कुछ इस प्रकार से दिखता है। ये एक कंटिन्यूएशन पैटर्न है। ये दो तरह के होते हैं, पहला स्टैंडर्ड फ्लैग और दूसरा Pennant flag. पहले हम standard flag and pole pattern को समझते हैं। ये दो तरह के होते हैं, बुलिश और बेरिश। तो जब एक शार्प अपट्रेंड के बाद मार्केट करेक्ट होता है, हम सभी को पता है कभी भी प्राइस डायरेक्ट ऊपर या नीचे नहीं जाता, मार्केट करेक्शन के साथ आगे बढ़ता है। तो जब इस करेक्शन पीरियड में हमें दो पैरेलल ट्रेंड लाइन, मतलब एक दूसरे के समानांतर trend line downward side tilt मिलते हैं, तो हम इसे bullish flag pattern बोलते हैं। इस शार्प अपट्रेंड के दौरान flag के पोल का फॉर्मेशन होता है और करेक्शन पीरियड के दौरान flag का फॉर्मेशन होता है, और ये दोनों मिलकर flag एंड pole pattern का फॉर्मेशन करते हैं। अब bearish flag pattern को समझते हैं। तो जब एक शार्प डाउनवर्ड मूव के बाद मार्केट थोड़ा करेक्ट होता है और इस करेक्शन पीरियड में हमें जब दो पैरेलल ट्रेंड लाइन मिलते हैं, ये दोनों ट्रेंड लाइन असेंडिंग फॉर्म में होते हैं, मतलब ऊपर जाते हुए, तो हम इसे bearish flag and pole pattern बोलते हैं। ये शार्प डाउनवर्ड मूव पोल का फॉर्मेशन करता है और ये करेक्शन पीरियड flag का फॉर्मेशन करता है। अब Pennant को समझते हैं। ये भी दो प्रकार के होते हैं, बुलिश और बेरिश। तो जब एक शार्प अपवर्ड मूव के बाद मार्केट कंसोलिडेट करता है और इस कंसोलिडेशन पीरियड के दौरान हमें दो अपोजिट ट्रेंड लाइन मिलता है। यहाँ देखिए, यहाँ दो अपोजिट ट्रेंड लाइन है, अपर ट्रेंड लाइन नीचे आ रहा है और लोअर ट्रेंड लाइन ऊपर जा रहा है, तो इसे हम Pennant बोलते हैं। ये दिखने में एक छोटे सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न की तरह होता है, पर सिमेट्रिकल ट्रायंगल बड़े टाइम पीरियड का होता है और Pennant एक छोटे टाइम पीरियड के कंसोलिडेशन के दौरान बनता है। और साथ ही साथ सिमेट्रिकल ट्रायंगल में ये शार्प मूव नहीं होता, पर एक Pennant के लिए ये शार्प मूव मैंडेटरी है। नाउ अब बेरिश Pennant pattern को समझते हैं। तो जब एक शार्प डाउनवर्ड मूव के बाद मार्केट कंसोलिडेट करता है और इस कंसोलिडेशन पीरियड में हमें दो अपोजिट ट्रेंड लाइन मिलते हैं जो आगे बढ़ते हुए एक दूसरे को कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, तो हम इसे बेरिश Pennant बोलते हैं। सो यहाँ तक हमने इन पैटर्न का फॉर्मेशन देखा। अब समझते हैं हमें इन्हें ट्रेड कैसे करना है। हम flag pattern को दो कंडीशंस में ट्रेड कर सकते हैं। पहला, after breakout. Let suppose market यहाँ रेंज में है, नेक्स्ट मार्केट यहाँ breakout देता है और फिर यहाँ एक flag pattern फॉर्म होता है, तब हम यहाँ ट्रेड ले सकते हैं। अब इसके पीछे का लॉजिक समझिए। breakout के बाद जब मार्केट फर्स्ट पुल बैक लेता है तो बहुत से ट्रेडर्स इस पुल बैक में एंटर होते हैं इस ट्रेंड को कैच करने के लिए। ट्रेड कैसे करना है आगे हम इसी वीडियो में देखेंगे।
सेकंड, अगर मार्केट एक हेल्दी ट्रेंड के दौरान मूविंग एवरेज और ट्रेंड लाइन पर flag pattern फॉर्म करता है, तब हम यहाँ ट्रेड ले सकते हैं, क्योंकि हम सभी जानते हैं moving average dynamic support and resistance का काम करता है। तो पॉसिबिलिटी है मार्केट यहाँ से वापस अपने ट्रेंड को कंटिन्यू करे। आइए कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। यहाँ आप देख सकते हो हमारे पास एक सपोर्ट लेवल है, चूंकि प्राइस इस लेवल से मल्टीपल टाइम रिजेक्ट हो जाता है, जो इसे एक पोटेंशियल सपोर्ट लेवल बनाता है। नेक्स्ट, प्राइस सपोर्ट लेवल को ब्रेक करता है, बट हमें इस breakout पे एंट्री नहीं लेना, क्योंकि इस मूव को देखिए, ये इस लेवल से डायरेक्टली पैराबॉलिक मूव्स के साथ आता है और सपोर्ट लेवल को ब्रेक करता है विदाउट कंसोलिडेशन या रिट्रेसमेंट। सो हमें इस ब्रेकडाउन पर ट्रेड नहीं लेना। नेक्स्ट, अब देखिए प्राइस थोड़ा करेक्ट होता है और इस करेक्शन पीरियड के दौरान हमें दो पैरेलल ट्रेंड लाइन मिलता है ऊपर की तरफ जाते हुए। मीनिंग यहाँ हमारे पास एक bearish flag pattern है इस ब्रेकडाउन के बाद। अब हमें ब्रेकडाउन को वेट करना है। सो यहाँ आप देख सकते हो एक red candle lower trend line को ब्रेक करता है, बट हमें इमीडिएटली कोई ट्रेड नहीं लेना। अब हमें वॉल्यूम को देखना है। सो यहाँ आप एक चीज़ देखिए, इस शार्प डाउन ट्रेंड मूव के दौरान वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा था और इस करेक्शन पीरियड में वॉल्यूम लो था, पर जैसे ही प्राइस यहाँ ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है तो यहाँ हमें हाई वॉल्यूम देखने को मिलता है। ये हमारे लिए एक कंफर्मेशन है कि पार्टिसिपेंट मार्केट को नीचे ले जाने में इंटरेस्टेड है। सो हम यहाँ शॉर्ट कर सकते हैं और हमारा स्टॉप लॉस यहाँ कहीं होगा। बुक के अकॉर्डिंग हमें प्रॉफिट टारगेट इस फ्लैग पोल के जितना रखना है, बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप यहाँ वन इस टू टू का प्रॉफिट लेकर एग्जिट हो सकते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। यहाँ आप देख सकते हो मार्केट अप ट्रेंड में है और चार्ट पर 50 पीरियड ईएमए अप्लाइड है। नेक्स्ट, प्राइस वापस ईएमए को अप्रोच करता है और यहाँ मूविंग एवरेज पर हमारे पास एक bullish flag pattern है। ये शार्प मूवमेंट फ्लैग पोल का फॉर्मेशन करता है और ये कंसोलिडेशन फ्लैग का फॉर्मेशन करता है। अब देखिए यहाँ हमें एक अर्ली बुलिश इंडिकेशन ऑलरेडी मिल चुका है। यहाँ एक पिन बार इस ईएमए पर फॉर्म होता है जो कि एक बुलिश कैंडलस्टिक पैटर्न है और यहाँ इस पिन बार का हाई भी ब्रेक हो चुका है। बहुत से लोगों ने इस कैंडलस्टिक के बेस पर यहाँ ट्रेड लिया होगा। अब अगर प्राइस इस अपर ट्रेंड लाइन को ब्रेक करता है और breakout के समय वॉल्यूम हाई है तो हम यहाँ बाइक कर सकते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। यहाँ मार्केट डाउन ट्रेंड में है और चार्ट पर 50 पीरियड ईएमए अप्लाइड है। नेक्स्ट, प्राइस ईएमए को अप्रोच करता है और यहाँ हमारे पास एक bearish flag pattern है। ये फ्लैग पोल और ये फ्लैग। ना अब हमें लोअर ट्रेंड लाइन के ब्रेकडाउन का वेट करना है। सो यहाँ एक red candle lower trend line को ब्रेक करता है। अब हमें वॉल्यूम को देखना है। अगर ब्रेकडाउन कैंडल का वॉल्यूम हाई है तो हम यहाँ शॉर्ट कर सकते हैं और यहाँ हमारा स्टॉप लॉस यहाँ कहीं होगा। यहाँ भी देखिए करेक्शन फेज में वॉल्यूम लो था और ब्रेकडाउन के समय वॉल्यूम हाई हो गया। आइए नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं। यहाँ हमारे पास एक रेजिस्टेंस लेवल है। नेक्स्ट, प्राइस इस रेजिस्टेंस लेवल को ब्रेक करके ऊपर आता है और फिर कंसोलिडेट करता है। इस कंसोलिडेशन पीरियड के दौरान हमें दो अपोजिट ट्रेंड लाइन मिलते हैं। So now we have a pennant pattern. ये फ्लैग का पोल है और ये पेनेंट।
नाउ अब हमें अपर ट्रेंड लाइन के breakout का वेट करना है। सो यहाँ एक green candle upper trend line को ब्रेक कर देता है और इस कैंडल का वॉल्यूम भी रिलेटिवली हाई है। सो नाउ अब मैं यहाँ बाई कर सकता हूँ और हमारा स्टॉप लॉस यहाँ कहीं होगा। जैसे हमने flag pattern को मूविंग एवरेज के साथ कंबाइन करके ट्रेड लिया, उसी प्रकार हम ट्रेंड लाइन के साथ भी flag pattern को कंबाइन कर सकते हैं। सो होपफुली गाइस आपको इस वीडियो से थोड़ी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए best of luck for your stock journey.